आज हम आपको प्रैक्टिस आफ बाइंडिंग एजिस किनारों को कैसे फिनिश करते हैं सिखाई में उसके लिए हमें कुछ सामान की जरुरत है हुई है सीजर बाइस स्ट्रिप या औरेपटी मेजरिंग टेप चौक, टेलर चौक 12 इंची स्केल पैंसिल और साथ बाइसाथ के स्क्वेर कटे हुए कपड़े पेस्टिंग टेट्रॉन सबसे पहले स्ट्रेट बाइंडिंग स्ट्रेट बाइंडिंग कपड़े के सीधे किनारे को कैसे फिनिश किया जाता है उसके लिए एक सीधे कपड़े में और एक पट्रेट लगाना सिखाएंगे और एक पट्रेट को कपड़े के किनारे के साथ मिलाते हुए रखना है उसके बाद सिलाई से जोड़ना है अट्रेट लगाने कि हुए कि अगलाई में बार्द रखना है कि तर मैं हुए आपब यह आपड़े आप़े लगला में है जहे एक लिए ख़रता है एक्स्ट्रा पट्टी को काट दीना है फोल्ड करके हाथ से सेट करना है किनारे को मोड़ते हुए एक सिलाई और लगानी है फिर इसे दूर पाई करके फिनिश करना है इसको तुर्पाई की सहायता से फिनिश करना है फोल्ड किया हमने सबसे पहले उसके बाद मशीन की सिलाई के धागे से सूई लेते हुए और यह पट्टी में से निकाल दी है नीचे से फोल्ड धागे में से सूई निकाल के नॉट लगाएंगे इसी तहा से दूसरा टांका मशीन के बखिये के धागे में से लेकर और यह पट्टी के साथ जोड़ना है इसका एंड़ना है इसका एंड़ना है इस तरह से हमने तुर्पाई करी यह हमारा स्ट्रेट बाइंडिंग कम्प्लीट हुआ सीधे किनारे को और एपट्टी से फिनिश कर कि वो कि तुर्पाईंस झाल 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 झाल